Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने यूट्यूब चैनल को ऑपरेट करते हैं, मतलब आप अपने मोबाइल फ़ोन में जो यूट्यूब एप्लीकेशन है उससे वीडियो को अपलोड करते हैं और वाई टी स्टूडियो के अंदर जाकर उसमें एडिट करते हैं, उसमें टाइटल, टेक्स्ट, डिस्क्रिप्शन जो भी आपको लगाना होता है आप वहाँ से लगा लेते हैं, लेकिन आपको Chrome Se video को अपलोड करना नहीं आता। इसमें मैं सबसे पहले आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जब भी आप अपनी यूट्यूब एप्लीकेशन और वाई टी स्टूडियो का यूज़ करके वीडियो को अपलोड करते हो तो वहाँ पे आप अपनी वीडियो का पूरा एसईओ नहीं कर पाते। उसमें काफ़ी सारे फीचर्स ऐसे हैं जो आपको वहाँ पे वाई टी स्टूडियो के अंदर देखने को नहीं मिलते। जैसे अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो आपको वहाँ पे मल्टीपल एड्स लगाने का ऑप्शन आपको वहाँ पे दिखाई नहीं देगा। ऐसे ही काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो आपको वहाँ पे दिखाई नहीं देते, जिससे आपकी वीडियो का एसईओ प्रॉपर नहीं हो पाता। और जब वीडियो का एसईओ प्रॉपर नहीं होगा तो उस पर व्यूज़ भी कम आएंगे और आपके चैनल की ग्रोथ भी रुक जाएगी। लेकिन वहीं आप जब अपने क्रोम ब्राउज़र से अपनी यूट्यूब वीडियो को अपलोड करेंगे तो वहाँ पे आपको सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जो भी एडिटिंग करते टाइम आपको चाहिए होते हैं वहाँ पे आपको ये सारे ऑप्शन दिखाई देंगे और वहाँ से आप अच्छे से अपनी वीडियो का एसईओ कर पाएंगे और उससे आपकी वीडियो पे व्यूज़ भी आएंगे और आपका चैनल भी बूस्ट होगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ कि आप अपने क्रोम ब्राउज़र से अपने यूट्यूब वीडियो को कैसे अपलोड कर सकते हैं। बिल्कुल आसान तरीका मैं आपको सिखाऊंगा और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो अब पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि मेरी लास्ट वीडियो पे जिसका पहला कमेंट आया था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, तो प्लीज़ जाके इनको सपोर्ट कीजिए। और इनके चैनल का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है, आप वहां से जाके भी इनके चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। तो अब इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें क्रोम ब्राउज़र के सबसे पहले ओपन कर लेना है, क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पे हमें सर्च करना है W W W dot YouTube dot com, ठीक है। और आपको अपने चैनल के अंदर लॉगिन कर लेना है। मैंने एक डमी चैनल से लॉगिन कर लिया आपको सिखाने के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में जो आपको ये लाल आ रहा दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको थ्री डॉट्स दिखाई देंगे, तो आपको इनके ऊपर क्लिक करना है और इसे डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लेना है। तो ये इस तरीके से खुल जाएगी। उसके बाद आप इसको थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ। टॉप राइट कॉर्नर में ही आपको यहाँ पे ये प्लस का एक आइकन दिखाई देगा वीडियो अपलोड करने का, ठीक है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको Chrome Se Video Upload करने के लिए यहाँ पे इसको टैप करके रखना है और इसको दूसरे टैब के अंदर खोलना है, ठीक है। ओपन इन न्यू टैब करना है। अब हम इस नए वाले टैब पे आ जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं अपलोड फाइल करने का ऑप्शन आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट फाइल करेंगे और गैलरी में से आपकी जो भी फाइल है यहाँ पे वो आप यहाँ पे अपलोड कर देंगे। तो मैं जल्दी से एक छोटी सी फाइल आपको यहाँ पे सिखाने के लिए अपलोड कर देता हूँ। सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी फाइल्स के अंदर जाना है और अपलोड कर देना है। गैलरी में पहुँच जाएंगे यहाँ से आप। तो मैंने एक फ़ाइल यहाँ पे सिलेक्ट कर ली है, तो आप देख सकते हैं अपलोड हो रही है वो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे डेस्कटॉप की तरह आपको सारे फंक्शंस यहाँ पे दिखाई देते हैं। जैसे आपको मैं एक एक करके बताऊं, जैसे ऊपर सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे जूम करके मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे टाइटल आ गया आपका, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स आ गया, ये तो आपको उसमें भी दिखाई देता होगा, ठीक है। यहाँ पे आपका थंबनेल आ गया, इसको मैं थोड़ा सा, ठीक है, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे थंबनेल आ गया, यहाँ पे आप थंबनेल अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे प्लेलिस्ट है, मतलब अगर आप आपने प्लेलिस्ट बना रखी है तो जिस कैटेगरी की आपकी वीडियो है आप उस प्लेलिस्ट में उसे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे नीचे आके यहाँ पे ऑडियंस है, ठीक है, यहाँ पे आप मेड फॉर किड्स नो ये सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, जैसे मैंने नो कर लिया। और यहाँ पे आप शो मोर पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने और भी एडवांस ऑप्शन यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आ गए। मैं थोड़ा सा इसे ठीक कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक चैप्टर, पेड प्रमोशन है। अगर आपकी कोई वीडियो, आप वीडियो का प्रमोशन कर रहे हैं किसी प्रोडक्ट का या स्पॉन्सरशिप वीडियो बना रहे हैं तो आप इस पर क्लिक कर देंगे यहाँ से, ठीक है। यहाँ पे ऑटोमेटिक चैप्टर्स हैं, आपकी वीडियो में ऑटोमेटिक चैप्टर जनरेट कर देगा ये। यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पे टैग्स हैं, यहाँ पे आप अच्छे अच्छे टैग्स लगा सकते हैं। आपकी वीडियो एसईओ इससे काफ़ी अच्छी हो जाएगी और रैंक भी कर सकती है अच्छे अच्छे टैग्स लगाएंगे अगर आप, जो सर्चेबल कीवर्ड्स होंगे, ठीक है। यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग डेट, लोकेशन डाल सकते हैं, यहाँ पे लाइसेंस सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एम्बेडिंग का है, सब्सक्रिप्शन का है, ये सारे ऑप्शंस आप देख सकते हैं। यहाँ पे नीचे कैटेगरी भी दे रखी है। उसके बाद यहाँ पे कमेंट्स, आपको कौन से कमेंट्स को ऑन करना है, कौन से को नहीं करना, वो सब आप यहाँ से सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। और मैं थोड़ा छोटा करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे नेक्स्ट में यहाँ पे वीडियो एलिमेंट्स हैं, यहाँ से आप एंड स्क्रीन, I card, ये सब इसमें एडिट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे विजिबिलिटी है, विजिबिलिटी में आप यहाँ से शेड्यूल कर सकते हैं, पब्लिक कर सकते हैं, ठीक है। जो आपको यहाँ पे सुटेबल लगता है वो आप कर सकते हैं। तो इस तरीके तो इस तरीके से आप क्रोम से अपनी यूट्यूब वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका मैंने आपको बताया। इस तरीके से आप करेंगे तो आपके जो वीडियो का एसईओ है वो काफ़ी अच्छा होगा, जिससे आपकी वीडियो रैंक भी करेगी, आपकी वीडियो पे व्यूज़ भी आएंगे। तो यहाँ से आप एक एक चीज़ को इसमें ऐड कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से क्रोम से, जो आपका मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र है उससे आप अपनी यूट्यूब वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ रहा है, आपके माइंड में कोई भी क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.